जेटालाल और बविता अपनी सोसेटी में टहल रहे होते हैं कि एक चोर आकर बविता का पर्ष चुरा लेता है जेटालाल उस चोर के पीछे पीछे बाग कर एक शौप के अंदर गुश जाता है तो दोस्तों आप इन तीनों को देखकर बता सकते हैं कि इन में से कौन चोर है सोचिए सोचिए और आपका अंसर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आपका वक्त शुरू होता है अब तो दोस्तों आपने तीसरे नमबर के आदमी को द्यान से देखा है तो सीशे में उसके कपड़े पीचे से उल्टे सीधे हो रहे है उसी ने जरूर आपने कपड़े निकाल कर फेक दिये होंगे और ये कपड़े उल्टे सीधे पहन ले मतलब नमबर तीन ही चोर है तो दोस्तों कि आपका भी यही आंसर था